जय हैं दोस्तों हाज जी हम आपके सामने एक नई क्लास लेकर mathematics की जिसमें आज हम लोग कोई नया topic नहीं करेंगे कोई नया chapter नहीं करेंगे बल्कि कुछ basic question करेंगे और यह सारे जो basic question हैं जिसे आप लोगे ship कर देते हैं ध्यानने देते हैं उन्हीं questions को हम लोग आज करेंगे हूं छे question दिये हुए हैं और यह भी छे question छे के छे question यह भी भाजिता पर अधारित हैं इसमें question क्या है जैसे पहला question दिया हुआ है उसके बाद आपको चार option मिलेंगे तो जो भी आपको answer लगता है उसको आप टिक कर दीजिए फिर next है इसी तरह से इसके चार आप्शन है ऐ एक question मैं आपको करके बता दे रहा हूं उस तरह से आप करेंगे देखें यह से यहां दिया हुए गया दिन तीन साथ आठ आठ अब बीच में एक डब्बा बना दिया छे नौ से विभाज्य हो तो डब्बे के स्थान पर क्या है गर डब्बा का मतलब वो रिकता स्थान है त को क्या condition बताया था तो जाद करिए नौ से विभाज्य होने के लिए क्या condition होती है कि कोई भी संख्या नौ से विभाज्य होगी यदि संख्याओं का योग नौ से विभाज्य हो विभाज्य हो मतलब कट जा है तो यह संख्या नौ से विभाज्य है इसका मतलब इस संख्या क का योग जो है 9 से कटना चाहिए तो आप इसको देखें 7, 10, 10, 18, 18, 18, 18, 24 और 24 में 24 के आगे यहां क्या रख दिया जाए ताकि जो संख्या आए उन 9 से कट जाए तो यहां तक आपका 24 आ गया ना 7, 10, 10, 18, 18, 24 और 24 के बाद अगर मैं पहला रखता हूँ 3 तो 24 तीन कितना हो जाएगा 27 और 27 नौ से कटता है फिर अगर मैं मालजे की 4 रखूँ तो 24 तो 28 जाएगा 28 कटेगा नहीं अगर मैं 5 रखता हूँ तो 24, 5, 29 वो भी नहीं कटेगा 8 रखूँगा तो 24 और 8, 32 वो भी नह कटेगा यहीं हमारा आंसर क्या हो जाएगा पहला इसी तरह से आपके पास ये बागी की 5 केशन है आपके पास 3 से 4 मिनिट का समय है वीडियो को पॉस करें और इसको सॉल करें शलीए तो मैं आसा करता हूँ आपने वीडियो को सॉल किया होगा और अब हम इसके सही आंसर करत यह क्या रहा है 9 से भाज्य हो तो यह क्या भरा जाएगा यहां पर तो 9 मौट 17 17 30 22 22 22 22 22 22 के बाद अगर हम 6 रखेंगे 22 26 25 रखेंगे तो 25 27 27 29 से कटता है इसका मतलब अगर हम 5 रख दें तो संख्या कट जाएगी तो तूहां पहलेता पहला हना के लिए क्टीजन होती है जब यूग जुभध यहां देखले यह 5 3 8 7 so 17 में आगे तकिया रखें ताकि योग 3 से कड़ा है तोàiता WAT तोàiता है 2 रखेंगे तो 17, 12 वो भी ने कटेगा 1 रखेंगे तो 17 और 1 18 18 तीन से कटता है इसलिए आप 5 रो जाएगा 3 फिर नेक्स देखें यदि 3, 2, 4, 1, 3 से कटे तो 3, 2, 5, 5, 4, 9, 9 और 1, 10 10 के बाद यहां क्या आप रखें 6 रखेंगे तो 10, 6, 16 हो जाएगा 3 से नहीं कड़ेगा 4 रखेंगे तो 10,4,14 हो जाएगा फो भी नहीं कटना 3 रखेंगे तो 10, 3,13 हो जाएगा फो भी नहीं कड़ेगा 2 रखेंगे तो 10,12 तबारा कट जाएगा तो यह आप 5 स्रोगे यहाँ देखिये 8,7,0 8 से विभाज है देखे संख्या का जो अंतिम अंग है अंतिम तीन अंग संख्या का अंतिम तीन अंग क्या हो जाए अगर आठ से कट जाएगा तो पूरी की पूरी संख्या आपकी आठ से क्या होगी कट जाएगी तो यहां पर हम देखते हैं कि इस संख्या का अंतिम तीन अंग मिलाईगी जी यह 0,8 से कट जाएगा और यह भी 0,8 से कट जाएगा तो इस प्रकर आप देख रहे हैं कि अगर हम 0 यहां रख दे रहे हैं तो यह पूरी की पूरी संख्या 8 से कट जाएगी एक रखेंगे तो यह जाएगा आपका 0,10 यह 8 से नहीं कटेगा दो रखेंगे तो ये भी तीनों अंक आठ से नहीं कटेंगे आठ रखेंगे तो कट जाएगा अगर आठ रखेंगे तो ये कट जाएगा आठ स्विभाज होगा जैसे अगर आठ रखें तो अंत का तीनों कट रहा है जीरो भी आठ से कटेगा आठ भी आठ से कड़ेगा और जीगो भी फिर चार से कड़ जाएगा तो यहां पर दो आपसन इसके करेक्ट होंगे यह पहला वाला भी और यह चोथा वाला भी यह ना यहां देखे नेट कर रहा है यदि एक नव तीन चार से भज हो तो खाली डब्बे के अस्तान पर क्या आएगा तो चार से भज होने के लिए आपके पास क्या शरत है संख्या का जो अंतिम दो अंग है वो चार से कटना चाहिए तो अंतिम दो अंग मिला यह अंतिम दो अंग में है आपके पास तीन और यह खाली डब्बा तो तीन के साथ यहां क्या रखें ताक कि वो कट जाए तीन के साथ यहां तीन अगर आप रखते हैं तो 33 हो जाएगा 33 नहीं कटेगा दो रखेंगे तो 32 हो जाएगा जो कि 4 से कट जाएगा तो आप का आंसर हो जाएगा दूसरा क्लियर है दोस्तों पहला set हमने solve कर लिया पहले set मैं मैंने आपको कुछ basic question दिये जिसमें विवाजददसन मनित question थे लेकिन जो set second है यह आपके बास second set जिसमें जो question है यह भी आपके basic सही है तो इसको देख लिए क्या है जैसे पहला question है आपका कि अगर हम 111 में 111 से गुड़ा करें तो कितना answer आएगा फिर next question है 111 में 111 से गुड़ा करें तो कितना answer आएगा और 11111 में 11111 से गुड़ा करें तो कितना answer आएगा फिर next, तीसरा, चौथा question देखिए, कि निम्र संख्याओं में से कौन से संख्या परिमे हैं, तो आपको इसमें से बताना है कौन सी परिमे हैं, जो जो परिमे होगी, उस पे आपको टिक करना है, परिमे भी कर लिजे, परिमे और आप परिमे हैं, आप इसमें से, यहां पर पर परिमे की जगह आप लिखिए कौन सी संख्या और परिमे हैं हैं आपको आप नेक 수가 सबसे पहलें तो आपके पस आपसन है पहला दूसरा तीसरा चोथा जो भी आपको आपसर मालना है फिर नेक्से सबसे छोटी समसंख्या क्या होगी तो इसमें से आपको आपसर करना है सबसे छोटी विसमसंख्या यह आपको आपसर करना है सबसे छोटी भाज संख्या आपको आपसर करना है और आपसंद करना मतलब भी चार में है, चार आपसंद है, इसमें से आपको कोई एक आपसर चुनना है प्रिगर नेम्र संख्याओं का कौन सा जोड़ा सह अभाजी का है अब आपके दिमाग में सह अभाज की जो मैंने बात बताई थी, अगर याद है तो आप इस आंसर को असानी से कर पाएंगे चलिए, तो मैं एक कोशन कर देता हूँ, जिसे यहाँ पर ही है कि 111, 111 में, 111 से गुड़ा करें तो जनरल रूप में हम क्या करते हैं, गुड़ा करेंगे, कहेंगे नारे, लेकिन आपको नहीं करना है अगर जितने एक हैं, उतने ही एक से गुड़ा हो रहा है, तो इसका आंसर आजाएगा एक, दो, तीन, दो, एक, यह हो जाएगा इसका आंसर क्योंकि अगर हम 11 में 11 से गुड़ा करते हैं, तो इसका आंसर आता है, एक, दो, एक देखें, जितने भी अंक होते हैं, जैसे यहां पर दो अंक दिया हुआ है, दो, एक, एक हैं तो आपको दो तक जाना है, फिर उसके बाद कम होना है, जैसे यहां पर तीन दिया है, तो आपको तीन तक जाना है, तो एक, दो, तीन, फिर उसके बाद आगे बड़े थे, उसी तरह से आप पीशे आएगे, जैसे एक, दो, तीन, फिर तीन के बाद आप डाउन होंगे, त तो एक, दो, तीन, चार, अधिकतम चार तक जाएगे, उसके बाद डाउन होंगे, कहां तक? एक तक, तो चार के बाद डाउन होंगे, तो तीन आएगा, फिर दो आएगा, फिर एक हो जाएगा, जहां तक आप अधिकतम अंग तक आप गए, उसके बाद इस अधिकतम अंग के पहले जो अंक आपने लिखा है उसी आंक को फिरसे आप दोबार लिख दिज़े, या आप पांसर हो जाएगा इस का आंसर बताइएआ एक दू, तीन चार, पांच, तो इस का आंसर हो जाएगा एक दू, तीन, चार वेशे आप खुद इसको लिखेंगे मैं इसका answer नहीं दे रहा तो इसको आप question को ज्यान से पढ़िए और आपके पास फिर से 3-4 मिट का समय है वीडियो को pause करिए और इसका आप answer दीजिए सभी लोग जो भी आप answer आ रहा है आप उसके से इसको आपको करना है तो बस टिक कर दीजिएगा कि हाँ इसमें कौन सा परिमे है। इसमें कौन सा aption है इसमें कौन सा aption शबब कर लिजिए फिर जब मैं इसको तो gloss सूल करांगड़ तो आप मैंज करेगा आपने कितने answer सही किए चलिए जो वीडियो को pause करिए और इसको solve करिए तो आसा कर दा हो कि आपने question को solve कर लिया है तो यहाँ पर सबसे छोटी अभाज संख्या पहले इसको कर ले दें निम्ख संख्या हों में से कौन से संख्या आपरी में है मैंने आपको आपरी में के लिए बताया था कि ऐसी संख्या जो करडी से बाहर ना आ सके आप चाहे जितना भी प्रयास करें वो करडी से बाहर ही ना आए तो संख्या क्या होती है आपरी में होती है और साथ में पाई भी आपरी में संख्या है यह हो गई यहाँ देखें करडी में तीन भी हो गई करडी में साथ भी हो गई करडी में दो भी हो गई और करड़ी में 11 ही हो गई अब आप सोच रहे होगे कि मैंने करड़ी में 16 को क्यों नहीं किया करड़ी में 25 को क्यों नहीं किया जिसका कारण है यह है कि करड़ी में 16 का मतलब हुआ कि 16 का वर्गमूर और करड़ी में 16 यानि 16 का वर्गमूर कितना होता है 4 होता है, यanoi ये 한क्या भले ही दिखने में, करडी में 16 है लेकिन, एक्ट्योल में क्या है, चार है यहाँ पर हम देखें किरडी में 25 है और ये वास्तों में ये 5 है तो ये करडी से बहार आग Colon miste तो इसलिए परिमे होगी, ये भी परिमे होगी और ये भी आपकी परिमे संक्या होई फिर next कह रहा है सबसे छोटी अभाज संक्या क्या है तो सबसे छोटी अभाज संक्या बहुत लोगोंने हो सकता है one माना हो लेकिन सबसे छोटी अभाज संक्या क्या होती है दो होती है एक भाजी संक्या नहीं होती है एक विशम संक्या होती है सबसे छोटी संक्या तो बहुत दोगोंने सही मारा होगा सबसे छोटी संक्या होती है विशम संक्या संक्या दो सबसे छोटी विशम संक्या तो विशम संक्या सुरुवात कहां से होती है एक से तो आप पांसर हो जाएगा सबसे चोटी भाज संख्या, भाज संख्या किसे बोलते हैं जिस संख्या को काटने वाले कम से कम तीन लोग हैं, एक तो एक हो दूसरा और खुद संख्या हो और बीच में एक और संख्या हो जो उसको काट सके तो सबसे छोटी भाज संख्या हो जाएगी चार फिर नेक्स्ट है निम्न संख्याओं का कौन सा जोड़ा सहाभाज है अब इसमें अगर आपको सहाभाज का तनसित नहीं पता है तो इस question को आप नहीं कर पाएंगे तो सा अभाज संख्या क्या होती है ऐसी दो संख्याएं जिनको काटने वाला केवल एक हो उसी को हम सा अभाज संख्या कहते हैं जैसे इन सभी में अब यहां पर देखा जा कि नव और सताइस को काटने वाला कौन कोन है एक तो सबको काटता है, एक 9 को भी काटेगा, एक 27 को भी काटेगा, लेकिन इन दोनों को एक साथ काटने वाला 3 भी है, तीन नौ को भी काटेगा 27 भी काटेगा और नौ भी काटेगा दोनों को तो यहां तो तीन तीन दो काटने वाले होगे लेकिन होना कितना चिये मात्रा यह काजमी यहां देखें तो एक तो दोनों को काटेगा ही एक के अलावा पांच भी दोनों काटेगा यहाँ देखे लिए जा एक तो दोनों को काटेगा साथ में 5 भी दोनों को काटेगा तो जब एक के अलामा भी कोई काटने वाला मिल गया तो वो संख्या हैं आपस में सहभाज संख्या होती हैं तो इसलिए हमारा आप समय जाएगा B क्योंकि यह दोनों यह अलग तीन से लेकिन दोनों एक साथ किसी संक्या से नहीं कटेंगे सिवाए एक के तो एक ही ऐसी अकेली संक्या है जो दोनों को एक साथ काट सके क्योंकि तीन से करब काटेंगे तो तीन से नौ तो कटेंगा लेकिन चौजा नहीं कटेंगा 2 से काटेंगे तो 2 से 14 तो कटेंगा लेकिन नहीं कटेंगा तो एक साथ दोनों को कोई संख्या एक के लावा नहीं काट पाएगे तो यह रहे आपके आंसर और इसका आंसर क्या हो जाएगा 1,2,3,4,5 तो आप जाएए 5 तक 1,2,3,4,5 फिर आपने पांच के पहरे जितना लिखा था उसी को फिर से लिख दीजे लेकिन इधर से चार तीन दो एक या पांच समझेंगा कि यह कोशन मैंने आपको इसलिए करवा दिया कि यह कोशन एक्जाम में आता रहता है तो लड़के करते क्या हैं कि अगर इनको यह कंसेप नहीं बता है तो फिर यह पुरा-पुरा गुड़ा करते हैं चुकि उन्हें लगता है कि कोशन तो बड़ा असान है यह तो आही जाएगा हमसे तो इस चक्कर में जहां कोशन का आंसर पांच सेकंड में आना चाहिए उस कोशन का आंसर आओ वो दो से तीर में में देते हैं तो इस तरह से उनके लिए यह प्रॉब्लम है तो आप समझ गया होंगी कैसे इसका आंसर देना है तो आज हम ने किया कुछ basic question जो कि आपकी लिए बहुत ही basic थे लेकिन important भी थे जो कि ये सब चीजें ऐसी हैं जो कि आप भूल जाते हैं अक्सर तो इस वीडियो को जब भी आप पहुशकता हो basic question को समझने की तो ये सारे basic question जो अक्सर exam में पूछे गए हैं वो मैंने हम पर discuss किया है इस पर दोबारा भी देख सकते हैं तो चलिए दोस्तों आज के लिए आपकी class यहीं तक जहें